हेलो व्यूअर्स, मैं हूं मयंक और स्वागत है आप लोग का मेरे इस न्यू वीडियो में। आज का जो वीडियो का टॉपिक है बहुत ही सिंपल है, role of system analyst. System analyst का क्या क्या रोल होता है। अगर आप लोग ignou से bca कर रहे हो या mca कर रहे हो, MCS-014 जो कोर्स कोड है System एनालिसिस एंड डिजाइनिंग का, जिसको शॉर्ट में सैड कहते हैं, उसके फर्स्ट ब्लॉक का सेकेंड यूनिट से ये क्वेश्चन आता है, Role Of System Analyst क्या क्या होते हैं, System Analyst का कौन कौन सा रोल होता है। ठीक है, ये सैड में मेरा आठवां वीडियो है, बाकी का वीडियो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आप देख सकते हो ये ignou का ब्लॉक है। ठीक है, इस इसी से मैंने अपना कुछ कंटेंट लिया है। अगर आप लोग एग्जाम में एक क्वेश्चन आएगा तो मैं बताऊंगा कैसे आप लोग को लिखना है, कैसे डील करना है। ठीक है, तो सबसे पहले समझते हैं Role Of System Analyst, इसका क्या क्या रोल है। जो सबसे पहला रोल है इसका चेंज एजेंट। ठीक है, एनालिस्ट का ये रोल होगा, ठीक है, वो System में कौन कौन से चेंजेस आ रहे हैं उसको मॉनिटर करेगा, प्लान करेगा, इम्प्लीमेंट करेगा। ठीक है, चाहे वो जो चेंजेस हैं वो एम्प्लॉय चेंज करने का काम हो, ठीक है, कुछ न्यू आइडिया को चेंज करने का काम हो, कुछ इम्प्लीमेंटेशन में चेंज करने का काम है, तो ये जो सारा काम कौन करता है आपका System Analyst करता है। नाम ही है चेंज एजेंट। ठीक है, दूसरा जो उसका रोल है वो है क्या, इन्वेस्टिगेट करने का और मॉनिटर करने का। इन्वेस्टिगेट क्या करता है, System को इन्वेस्टिगेट करता है। सपोज कोई न्यू System बनने वाला है तो पुराने System में क्या प्रॉब्लम हुई थी, पुराना System क्यों ख़राब हुआ था, उसे इन्वेस्टिगेट करेगा, मॉनिटर करेगा। ठीक है, किसी भी प्रोजेक्ट को सक्सेसफुल तरीके से करने के लिए वो क्या करेगा, प्रोजेक्ट का मॉनिटरिंग करेगा, उसका कॉस्ट को देखेगा, देखेगा कितने कम कॉस्ट में से कोई एक अच्छा System बन के निकलता है। पुराने वाले System में क्या क्या प्रॉब्लम थी, जो पुराना System क्या हो गया, फेल कर गया, वही लिखा हुआ है यहाँ पे। ठीक है, ये System Analyst में investigate the existing System to find the reason for its failure. मैंने जो पहले पहले बोला था आप लोग को, पुराने System में क्या प्रॉब्लम थी जो पुराना System फेल्योर हुआ। ठीक है, मॉनिटर करता है, मॉनिटर करके ये चेक करता है कि न्यू जो System बनने वाली है, ठीक है, उस उसमें क्या क्या रोल होने वाला है, कितना कॉस्ट पड़ेगा, कितना टाइमिंग होगा, उसका क्वांटिटी कैसा होगा, क्वालिटी कैसा होगा। ठीक है, तो पहला जो आपका रोल था वो था चेंज एजेंट। दूसरा जो रोल था, जैसा नाम है, इन्वेस्टिगेटर एंड मॉनिटर। तीसरा जो रोल है आर्किटेक्ट। जी हाँ, बहुत ही सिंपल है, आर्किटेक्ट। आर्किटेक्ट का क्या रोल होता है, जैसे कि एक आर्किटेक्ट क्या करते हैं, एक घर का ब्लूप्रिंट बनाते हैं, वो प्रिंट ब्लूप्रिंट बना के देते हैं कि भाई घर ऐसे ऐसे डिजाइन करना है, तो बस डिजाइन का काम करेगा ये भी, ठीक है, का करता है, ये भी System Analyst का रोल आता है। तो System Analyst क्या करेगा, एक ब्लूप्रिंट बनाएगा, जैसे कि डीएफडी हो गया या ईआरडी की मदद से रिप्रेजेंट करता है डेटा को कि हमारा जो System किस तरीके से बन के तैयार होगा, कैसा बनेगा, जो एक अच्छा रिजल्ट को शो करेगा। ठीक है, चौथा जो पॉइंट है वो साइकोलॉजिस्ट, जैसा नाम है वैसा ही काम है। इसका मतलब क्या है, एक जो System Analyst होते हैं उसको ये पता होना चाहिए उसके जो एम्प्लॉय हैं, उसके जो की मेंबर्स हैं, उसके जो टीम मेंबर्स हैं, उनका थॉट क्या है, वो क्या सोचते हैं, उनका बिहेवियर क्या है। ठीक है, तो ये भी एक मेजर रोल प्ले करता है System Analyst के रोल में। ठीक है, साइकोलॉजिस्ट।
सबसे अंतिम से पहले मोटिवेटर, जैसा नाम है वैसा ही काम है, ठीक है। मोटिवेटर क्या करता है, एक हारमोनी रिलेशनशिप क्रिएट करता है System के बीच में, मतलब कि एक इस हारमोनी का मतलब होता है क्या, एक अच्छा रिश्ता, एक खुशमिजाज रिश्ता क्रिएट करता है, अपने टीम मेंबर को मोटिवेट करने का काम करता है। ये भी रोल है System Analyst का। जो सबसे अंतिम का जो काम है, ठीक है, इंटरमीडिएटरी, मतलब कि सबके साथ मिल के काम करेगा। इंटरमीडिएटरी का मतलब यही है, सबको लेके काम करेगा। कौन? आपका System Analyst. तो बहुत ही सिंपल है, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। अगर आप लोगों को रोल पूछेगा, इन्हीं रोल को लिखना है, ठीक है। रोल को याद रखने का एक तरीका है, मैं इसे थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। रोल को याद रखने का एक तरीका है, आप देख सकते हो, C I A P M I, ठीक है। सी से आपका चेंज एजेंट, आई से इन्वेस्टिगेटर एंड मॉनिटर, ए से आपका आर्किटेक्ट, पी से आपका साइकोलॉजिस्ट, एम से मोटिवेटर, आई से इंटरमीडिएटरी, ठीक है। सी आई ए एक एजेंसी का नाम है, पी एम प्रधानमंत्री, आई C I A P M I. अगर सिंपल आपको रोल पूछता है तो इस फंडे को याद रखो, आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। वीडियो बहुत ही छोटी थी, सिंपल थी। कोई भी डाउट है आप मुझे मेल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।